पूरे मध्यपदेश में आधा करोड से अधिक हो चुके हैं इसलिए मुख्य मंत्री जन सेवा मितर नीतू यादव ब्लॉक पलेरा के द्वारा मध्यपदेश शासन द्वारा संचारी लाडली बहना योजना के अंतरगत ग्राम पंचायत दिनों में योजना का प्रचार प्रसार करते हुए ग्राम पंचायत में दीवार लेखन किया मंध्य प्रदेश के मुख्य मंत्री सम्माननिय शिवरा सिंग चोहान को धन्यवाद देते हुए दीवार लेखन किया दिवार लेखन करते हुए ग्राम के सभी लोगों को जागरुख किया साथ ही ग्राम की सभी महिलाओं को लाटने बहन योजना के बारे में विस्तार से बताते हुए जानकारी देते हुए उन्होंने जल से जल्द आवेदन करने के लिए प्रिरिद किया साथ ही उन्होंने EKYC के भरे में जानकार देते हुए बताया कि शासन द्वारा EKYC बिलकुल निशुल्ख है इसका हमें कोई पैसा नहीं देना है और EKYC मध्यपदेश के MP Online एबम राशन के दुकान से हम आसानी से करा सकते है EKYC होने के उपरांत हमें ग्राम पंचायत कारले में अपना आविदन देना है आविदन देने के बाद बैंक जाकर अपना DBT चेक ले करा ले ताकि आगे आपको कोई परिशानी ना है ऐसी जानकर देते हुए शासन की अन्य सभी योजनाओं के बारे में विस्तार रूप से जानकर दी मुख्य मंत्री जन सेवा मित्र नीतु यादव ब्लाग पलेरा से मुख्य मंत्री लाडली बहन योजना का आयोजन किया गया जिसमें मुख्य मंत्री लाडली बहन योजना के आबेदन पचाश लाग से पार हो चुके हैं उसी कुसी में मैंने अपने ग्रामेट छित्र में दीवार लेखन के माध्यम से मानिनिय शिवरा सिंग चोहान जी को धन्यवाद दिया है और ग्रामेट छित्र की महलाओं को जागरू करते हुए उन्हें बताया है कि कैसे होनी है आबेदन हमें कैसे करना है और बैंक जाकर डीवीटी भी चेक करानी है ताक कि कोई भी महला इस फॉर्म से बंचित ना रहे और समय रहते वाए अपना फॉर्म एपलाई कर सके मैं मदर पैदेश के मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चोहान जी को आपने ऐसी योजना चला कर लाडली बहनों के लिए बहुत कुछ किया है और लाडली बहने आगे अपने जिवन में बहुत कुछ करने वाली है एक बात पुनहा इसी के शाथ मैं जन्शिवा मित्र नीतु यादव बिलोक पलेरा टीकंगर से माननी है मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चोहान जी का बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ इपन बहुत बहुत शुब कामना है पचास लाग से अधिक फॉर्म हो चके है धन्यवाद प्यारे मामा जी यह योजना चलाने